दक्षिन भारतिय अभिनेता नागा चैतन्य अपनी आने वाली फिल्म थंडेल की तैयारी में काफी व्यस्त हैं। वो लगातार इस फिल्म को लेकर सुर्खियां बटोर रहे हैं। ठंडेल में नागा के साथ साई पल्लवी भी मुख्य भूमिका में दिखाई देंगी। फिल्म पर तेजी के साथ काम किया जा रहा है। इसी बीच नागा चैतन्य ने फिल्म के बारे में कुछ बातें साज़ा की हैं। ठंडेल की कहानी प्रेरणा दायक है। हाल ही में मीडिया से बात चीत करते हुए नागा ने कहा कि ठंडेल की कहानी प्रेरणा दायक है। उन्होंने इसे अपने अब तक के करियर की सबसे बड़ी फिल्म भी करार दिया। नागा ने कहा कि विज्वल फिल्मों में दर्शकों को सिनेमा घरों तक लाने की क्षमता होती है और इसी लिए इनका निर्माण सही तरीके से होना चाहिए। किरदार तयार करने में लगे नौ महीने। ठंडेल की कहानी सच्ची घटना पर आधारित है। इसका निर्देशन चंदू मोंदेती कर रहे हैं। नागा ने बताया कि उन्होंने अपने किरदार को तयार करने में लगभग 9 महीने काम किया था। बता दें कि गीता आर्ट्स द्वारा फिल्म का निर्मान किया जा रहा है। जिसे संगीतकार देवी श्री प्रसाद ने अपनी धुनों से सजाया है। फिल्म में दिखेगी मचुआरों की कहानी। ठंडेल की कहानी साल 2018 में हुई घटना पर आधारित है। जिसमें आंध्र प्रदेश के श्री काकुलम के कुछ मचुआरे गलती से पाकिस्तान की सीमा में चले गए थे। जहां उन्हें हिरासत में ले लिया गया था। मालूम हो कि नागा चैतन्य ने खुद उन मचुआरों से मुलाकात की थी। और उस परेशान कर देने वाली घटना को लेकर उनके अनुभव भी जाने थे।